नमस्कार मैं दिलावर सिवागेल आपका अर्दिक स्वागत करता हूँ आज के ये वीडियो की इस रुंख्ला में हम जोतिश के बारे में जानेंगे कई लोग ऐसे है जिनको जोतिश सिखना है अपने लिए दूसरों के लिए या कई ऐसे जोतिश ही है जो अपने ग्यान को और सार्प करना चाहते हैं बढ़ाना चाहते हैं तो यहां पर मैं एक छोटा सा प्रहुतना कर रहा हूं कि मैं आपको जोतिस के बारे में सरलता से और सटिकता से कुछ बताऊं तो आईए हम जोतिस को जाने, जोतिस क्या है, किस तरह काम करता है, क्या उसके फाइदे है, तो यहाँ पर हम बात करेंगे जोतिस के इत्यास के बारे में सबसे पहले, तो देखें, हमारे जो रुशी मुनित है, उन्होंने कई साल पहले आकास, यानि अवकास का अध्यान किया, और उन्होंने पाया, कि स्काई के अंदर, आवकास के अंदर ग्रहों की जो स्थितिया बनती है, उसके रिगारिंग, जो भी पृत्वी पर मनुश्य है, उनके जीव एक बहुती उच्छ स्थार पे लाकेत रखा, जोतिस शास्त्र में कई अच्छी बुक्स है, जो हमारे रुश्यों ने लिखी है, वो पढ़ने के बाद भी आप अच्छी तरह से जोतिस को समझ सकते हैं, लेकिन यहां पे मैं वीडियो के द्वारा आपको थोड़ा समझाने का प्रयाद ना करूंगा, कि जोतिस क्या है, और वो हमें किस तरह से हल्प कर सकता है, देखे, जोतिस का जो इत्यास है, उसके बारे में हम ज्यादा डिप में नहीं जाएंगे, हम सिधे ही पॉइंट पे आएंगे, तो यहां पे हम देखे, कि लोगों की एक संकार हैं कई ल है, हमारे बीच में इतना डिस्टंस है, तो क्या सही में हैं, ये ग्रह हमें प्रभावीत करते हैं, तो यहां पे उसका एक में एक्जामपल दे रहा हूं आपको, आपने देखा होगा कि चंद्रमा की जो कला है, यानि अमास, अमावश्या और पुनम जो है, उस दिन लो टा आने की वज़े से, पानी जो है, उसमें बढ़ोती और कमी होती है, और इसकी वज़े से, हाई टाइड और लो टाइड बनती है, तो कहने का मतलग, अगर सूद्य की वज़े से, चंद्रमा की वज़े से, पृत्वीपर का जो पानी है, वो प्रभावित होता है, हम जानते है के पृत्वी पर 7 परसंट पानी है उसी तरह से हमारी बॉड़ी के अंदर भी 70 परसंट पानी है तो अगर पृत्वी पर के पानी है वो प्रभावित होता है तो हम पृत्वी पर ही रहते है तो हम भी कुछ न कुछ ये जो है सुर्य और चंद्रमा की वज़े से प्रभावित होते ही है हमारी सोच, हमारे विचार ये सब भी इनकी वज़े से प्रभावित होते है इसी तरह से बाकी के जो planets है वो भी हमारे मन मस्तिस्क को, हमारे विचार को, हमारे स्वभाव को प्रभावित करते हैं तो जोतिस यही subject है, यही विशे है जो बताता है कि आप आकास में जो ग्रह है उसके वज़े से किस तरह से प्रभावित होंगे और आप क्या करेंगे आगे हम देखते हैं कि हमारी जो solar system है, उसमें सूर्य जो है, वो कैंदर में है, मंत्य में है, stable है उसके आजो बाजो mercury यानि के बुद्धगर की कफसा है, बुद्धगर ब्रह्मन कर रहा है उसके बाद है शुक्र, उसके बाद है पृत्वी, उसके बाद है मार्स यानि मंगल, उसके बाद है जुपिटेर यानि गुरु, उसके बाद है सैटर्ट यानि सूर्य के आजो बाजो, यह जो हमारे ग्रह है, एक, दो, तेन, चार, पांथ, और यह ब्रह्मन का अक्षा जो है, उसमें पृत्वी भी सूर्य के आजो बाजो गुमती है तो कहने का मदलब, यह हमारी एक सोलर सिस्टम है, जो हम जानते हैं, उसको थोड़ा इस तरह से समध्य का प्रायत न करें, सूर्य के आजो बाजो पृत्वी के साथ सभी ग्रह भुम रहे है, लेकिन हम जो अध्ययन कर रहे हैं ग्रहों का, वो पृत्वी पर से कर रहे है, त उसको अगर समझना है, तो हम पृत्वी पर से इसका अध्ययन कर रहे हैं, इसलिए हम पृत्वी को जो है, वो स्थीर रखेंगे, और सूर्य के साथ बाकी के ग्रहों को हम घुमाएंगे, और उनका जो ब्रहमन है, उसका अवलोकन करेंगे, तो देखें, यहां पे मैंने सूर्य गुम रहा है, मार्स यानि मंगल गुम रहा है, जूपिटर यानि गुरु गुम रहा है, और शानी यानि सैटन गुम रहा है, यानि पृत्वी पर से हम इन सब ग्रहों को गुमते हुए देख सकते हैं, उसके लिए हम टेलिसकोप का यूज कर सकते हैं, सूर्य वो त सुरी के साथ उनका जो ब्रह्मन है उसका उलकुन किया और वो बाकी के जो ग्रह है वो कहां से बसार होते है यानि कहां से जाते हैं कौन से नक्षत्र या रासी में से जाते हैं और क्या प्रभाव देते हैं उसका अध्यान किया आगे हम देखते हैं यह जो मैंने आपको घ्रह बताए वो साद ग्रह थे सूर्या चंद्रा मंगल बुद्ध गुरु शुक्र और शानी लेकिन हम जो अभ्यास करेंगे जोतिश शास्त्र में वो नो ग्रहों का करेंगे उसमें हम राहू और केत्य को भी सामिल करेंगे हाला कि राहू और केत्य चाया ग्रह है लेकिन हम इनको जोतिश गर्णा में ग्रह ही मानेंगे राहू और केत्य जो है वो सूर्य की जो भ्रह्मन कक्षा है यहाँ पर आप देख रहे हो और चंद्र की जो भ्रह्मन कक्षा है उसके दो छेदन बिन्दु है उसमें राहू जो है वो उत्तर द्रू का छेदन बिंदू है केतु जो है वो दक्षन द्रू का छेदन बिंदू है इस तरह से हम नोग ग्रहों का अभ्यास करेंगे अब जब हम पृत्वी पर से देखते हैं तो हमें पता चलता है कि कई तारों के जो समू है वो अलग-अलग अकृतिया बना रहे है यहाँ पर हम देख रहे है कि ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा ये बारा जो अकृतिया है वो अलग-लग स्टार्स के समू से बनी है ये बारा जो आकृतिया है वो पृत्विके चारोर फैली हुई है और यही हमारी रासिया है हमारे रुशिमुनी ने जो भी स्टार्स का जो समूथ है उनकी जो आकृति थी उनको एक नाम दिया यहां पर हम देखें कि एजो है मेश्राशी है ये वृषब है ये मिथून ये कड़ ये सीं कन्या तुला वृषिक धनु तो एक आकृती बना रहा है तो इनको ध्यान में लेके ही हमारे रुष्री मुन्यों ने उनको रास्यों के नाम दिये है पृत्वी के चारों और यह रास्या फैली हुई है यह आपको समझाने के लिए यहां पर इस तरह से बताया गया है उसको थोड़ा डिटेल में अगर हम देखें तो देखें यह जो है कर करासी यह एक दो तीन चार पांच पांच तारों के समूं से बनी है और उसकी जो आकृती है वह केकड़े की जैसी लग रही है इसलिए इसको कैंसर नाम दिया गया है उसका और एक एक आग्जांपल देखें तो देखें यहां पर आप लग राश्यों को नाम दिया देखें यह जो राश्या है तारों के समूं है वह आप भी देख सकते हो रात में लेकिन वहां पर जो पॉल्लूशन अगर कम होगा तभी आप रात के अंधरे में आकास में यह तारों को समूं को इस तरह से आप देख सकते हो देखें टोटल ज जो रासी आती है उसका नाम है मेस। यहां पर आपको कई कुण्डली कर्ा बनाएंगे तो उसमें रासियों के नाम नहीं लिखेंगे लेकिन उसके numbers लिखेंगे तो देखें ये मेश रासी है उसका एक नमबर है और उसमें जो अक्सर आते हैं लेटर्स आते हैं वो है अल ल ई वुरुषब रासी है उसका दो नंबर है और उसको इंगलिस में टॉरस कहा गया है और उसमें जो अक्षर आते हैं वो है ब, व, उ उसी तरह से तीन नंबर जो है वो मिथुन रासी का है जिसको इंगलिस में जमेनी कहा गया है उसमें जो लेटर्स आते हैं वो है क, छ, ग, अक्षर है ड और हर पांच नंबर जो है उसको दिया गाया है उसका इंग्लिस में कहते है उसको लियो और उसके अक्षर है मतर छे नंबर पे है कन्यारासी इंग्लिस में उसको वीर्गो कहते है और उसके जो अक्षर है वह पठ अना उसके बाद है साथ नंबर पे तुलारासी उसको Libra कहते है इंग्लीज में और उसका जो नाम अक्षर है वो है र और त आठ नमबर पे है वुरुशिक रासी Scorpio, नाम अक्षर है उसके न और य नौ नमबर पे है धनू रासी, Secretarius और उसके अक्षर जो है वो है ब, द, फ, ड, 10 नमबर पे है मकर रासी, Capricorn उसके अक्षर जो है वो है ख, और ज, 11 नमबर पे है कुम्र रासी, उसका इंग्लीज नाम है Aquarius और उसमें जो अक्षर आते है वो है ग, स, श, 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 उसके बाद है मिन रासी, बारा नमबर की उसको Englishman Pisces कहा गया है और उसके नाम के अक्षर है द, च, थ, ज, तो ये एक से लेके बारा रासिया है इसको आपको नमबर, नाम और अक्षर के साथ याद रखना होगा अगर आप जब कुनली बनाओगे तो आप ये रासियो के नाम उसमें नहीं लिखोगे उसमें सिर्फ नमबर ही आएंगे तो अगर पांच नमबर लिखा है तो आपको बता चलना चाहिए कि ये पांच नमबर सी रासि बता रहा है ग्यारा नमबर लिखा है तो वो कुम बता रहा है तो इस तरह से आपको याद रखना होगा एक से बारा रासि उसका हिंदी नाम, इंग्लिश नाम और उसमें कौन से अक्सर आते हैं फिर मैं आगे आपको बताऊंगा कि इसको हम किस तरह से यूज़ करेंगे यहां पर मैं कुछ आपको एस्ट्रोलोजिकल कोट्स जो है वो बताना चाहता हूँ वरह महिर जो है अमारे जोदिश शास्त्री उन्होंने एक बहुत बढ़िया उनकी जो है सेंटन्स है there is no better boat than a horoscope to help a man cross over the sea of life बहुत ही बढ़िया कोट्स है इनकी उसके बाद Albert Einstein जो है उन्होंने कहा है कि astrology is a science in itself and contains an illuminating body of knowledge it taught me many things and I am greatly in depth to it और एक बढ़िया है a physician without a knowledge of astrology has no right to call himself a physician astrology is a language if you understand this language the sky speaks to you next है बहुत ही बढ़िया कोट है ये मुझे बहुत ही पसंद है millionaires don't use astrology billionaires do तो ये जो क्वर्स है वही जोतिश का जो है महत्व बता रही है next video में मैं आपको बताऊंगा कि चंद्र रासी क्या है लगन क्या है उसमें क्या फर्क है तो अज़ सिंखे का दूसरा जो भाग्म बहुत ही जल्द लेके म मैं आपके पास आओंगा अगर आप जोतिस और वास्तो के बारे में कोई भी के प्रशन है आप कुनलिप बताना चाहते हैं ये वास्तो के 121-80808 आप मेल कर सकते हो info at the rate astroalchemist.com आप हमारी साइट पे जाके भी महीति या जो भी है आपको जाना वो जान सकते हो www.astroalchemist.com यहां तो यह वीडियो में समाप्त करता हूँ next वीडियो के साथ बहुत ही जल्द मिलेंगे तक तक के लिए धनिवाद अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें कमें करें इसको शैल करिए अगर आपका कोई भी प्रस्ना है यह वीडियो के रिगार्डिंग तो कमेंट में उसको लिख सकते हैं थैंक यू